इंडियन नेवी जो है उसने अपनी ताकत को बढ़ाया है और क्या किया है, दो एयरक्राफ्ट कैरियर मेगा ड्रिल में डिप्लॉय कर दिया है। ठीक है, अब बस इतना समझो कि दो एयरक्राफ्ट कैरियर मतलब बहुत ही अच्छी सिक्योरिटी हमारी। एयरक्राफ्ट कैरियर क्या होता है? सिंपली एक ऐसा शिप है जिसके ऊपर लैंडिंग हो सकती है एयरक्राफ्ट की और वहीं से क्या होता है, वो टेक ऑफ कर सकता है। मतलब चलता फिरता हमारा युद्धपोत है। Okay, you can see out here, ये अगर भारत का पोर्शन है और एक ही अगर हमारे पास क्या है, तुम्हारा एयरक्राफ्ट कैरियर है, तो यहाँ डिप्लॉय हो सकता है ताकि हम लोग पाकिस्तान को काउंटर कर सकें। But what about Bay of Bengal, what about this region? ये रीजन का क्या होगा? ये रीजन तो बहुत ही इजीली चाइना एक्सेस करता है। ओके, क्या हमारे पास एक और एयरक्राफ्ट यहाँ के लिए नहीं होना चाहिए? तो इसी चीज को सोचते हुए भारत ने ये डिसाइड किया था कि उसके पास दो एयरक्राफ्ट कैरियर होने चाहिए, एक अरेबियन सी में और दूसरा बे ऑफ बंगाल में। इवन ये डिस्कशन अभी चल रहा है, अभी तक ऑफिशियली अनाउंसमेंट नहीं हुई है कि भारत के पास तीन एयरक्राफ्ट कैरियर होना चाहिए, जबकि चीन ने ये अनाउंसमेंट कर दिया है कि उसके पास तीन एयरक्राफ्ट कैरियर होगा। भारत को भी तीन एयरक्राफ्ट कैरियर की तरफ मूव करना चाहिए और उसका कारण ये है कि एक डिप्लॉयड रहेगा, दूसरा डिप्लॉयड रहेगा और एक रोटेशन में रहेगा डिप्लॉयमेंट का कि उसको मेंटेनेंस होता रहेगा। समझ में आ रहा है? तो इससे क्या होगा, फुल प्रूफ सिक्योरिटी हमें मिल जाएगी थ्रू आउट द ईयर. समझ में आ रहा है? तो अभी का जो अगर स्टेटमेंट देखें, you can see out here, in a decidedly deadly demonstration of expanding sea control and power projection capability in its primary area of strategic interest from Malacca Strait. देखो सिंपली ये सारे जो बात बोल रहा है वो सिंपली ये बोल रहा है कि भारत अपना ताकत दिखा रहा है और भारत बता रहा है कि this is called Malacca Strait. देखो अगर तुम्हें ये समझना है तो ये जो पार्ट है ना वो इंडोनेशिया है, तुम्हें दिखाई दे रहा है, और ये जो ऊपर का पार्ट है ना वो मलेशिया है। अब इंडोनेशिया और मलेशिया का ये जो रीजन है ना उसको कहते हैं Malacca Strait. Malacca Strait, Malacca Strait one of the most strategic point in this world है, बिकॉज चाइना का 50% से ऊपर, इवन 80% का जो तुम्हारा ऑयल है ना वो यहीं से जाता है, और कहाँ से जाएगा?
ठीक है? और यहाँ से जाता है तो दो डॉलर लग जाता है पर बैरल, ठीक है? तो पैसा के वजह से, और अगर इधर से ले जाओगे ना, पाकिस्तान से होते हुए यहाँ ले जाओगे तो वो भी पंद्रह सोलह लग जाएगा, ठीक है? तो जो सबसे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस चीन के लिए रहता है, चाइना के लिए रहता है, वो क्या होता है? मलक्का स्ट्रेट के थ्रू उसका मूवमेंट। और यही इसी चीज को कहते हैं मलक्का डालीमा, मलक्का डालीमा, ठीक है? यानी कि problem of China with respect to the trade movement of its crude oil through the Malacca Strait. Okay, अब यहाँ पर इस रीजन को उसको प्रोटेक्ट करना बहुत जरूरी है, और भारत को, क्योंकि अंडमान एंड निकोबार आइलैंड यहाँ पर है, सबसे अगर तुम ध्यान से समझोगे ना तो इस तरह से अगर देखोगे तो ये है अंडमान निकोबार आइलैंड, और अंडमान निकोबार आइलैंड बहुत ही नजदीक है, ये सुमात्रा आइलैंड है। किसका सुमात्रा आइलैंड है? सुमात्रा आइलैंड ऑफ इंडोनेशिया, उससे बहुत ही ज्यादा नजदीक है। तो अगर भारत चाहे तो युद्ध जैसे समय में मलक्का स्ट्रेट को रोक करके पूरा चीन की अर्थव्यवस्था को ध्वस्त कर सकता है, क्योंकि उसकी अर्थव्यवस्था डिपेंडेंट है किसके ऊपर? ऑयल के ऊपर। समझ में आया? तो यहाँ का मूवमेंट को भारत रोक सकता है। This is the Malacca dilemma of China. Okay, तो भारत हमेशा से ये चाहता था कि उसके पास दो युद्धपोत हों। ओके, और अब भारत क्या कर सकता है? This is Persian Gulf, ये वाला जो रीजन है वो पर्शियन गल्फ का रीजन है, ठीक है। तो पर्शियन गल्फ से लेकर के मलक्का स्ट्रेट तक भारत अपना पावर अब दिखा सकता है, ठीक है। India has now undertaken syner synergized operation of two aircraft carrier accompanied by several warships, submarine and 35 aircraft in the Indian Ocean region. ये पूरा रीजन को IOR कहते हैं, Indian Ocean रीजन। इस पूरे रीजन में भारत क्या कर रहा है? अपना प्रभुत्व जमा रहा है, दिखा रहा है कि किसके पास कितना पावर है। वो ड्रिल कर रहा है, वो प्रैक्टिस कर रहा है, वो एक्सरसाइज कर रहा है और अपनी ताकत पूरे दुनिया को दिखा रहा है कि यहाँ का सिक्योरिटी जो है वो भारत के हाथों में है। अब भारत के पास दो जो है ना, उसमें पहला का नाम है आईएनएस विक्रमादित्य। ये बहुत साल से भारत के पास है, 2013 से है मेरे ख्याल से, ऑपरेशनल है। और INS Vikramaditya you can see out here, इसकी लेंथ जो है वो दो सौ चौरासी मीटर है। इसका पूरा डिस्प्लेसमेंट जो है वो 44,570 टन का है। समझ में आ रहा है? अभी हम लोग कंपेयर भी करेंगे चीन के साथ। तो विक्रमादित्य जितना है उतना ही विक्रांत भी है, विक्रांत भी उससे कोई कम नहीं है। विक्रांत ईच अराउंड चौवालीस हजार टन के टन का भार वो रखता है और ये बहुत बड़ा होता है। You can see out here, यहाँ पर एयरक्राफ्ट खड़े रहते हैं, यहाँ पर एयरक्राफ्ट खड़े रखते हैं, यहाँ से वो क्या करते हैं, टेक ऑफ करते हैं, यहाँ से टेक ऑफ करते हैं, यहाँ पर ये करते हैं, दो दो रनवे है। ओके, तो one of the best state of the art technology है हमारे पास। You can see out here, इसका मैक्सिमम स्पीड 30 नॉट का है, 7000 नॉटिकल माइल ये जा सकता है 18 नॉट की स्पीड में। कैपेसिटी इसकी इंपॉर्टेंट है, 24 मिग 29 इसके पास हैं, 10 हेलीकॉप्टर इसमें उतर सकता है एक साथ। The two carrier battle group of CBG इसको कहते हैं, led by old Russian origin INS Vikramaditya. ये पुराने वाले का नाम आईएनएस विक्रमादित्य है, नया वाले का नाम इन, आईएनएस विक्रांत है। And you can see out here indigenous, it means that कि पूरी तरह से भारत में आईएनएस विक्रांत को बनाया गया है। ऐसे पहले हम लोग क्या करते थे ना, ब्रिटेन से ले लेते थे कि उसका अच्छा 40 साल से चल रहा है तो उसमें मॉडिफिकेशन करके खरीद लिए। ओके, हम लोगों ने ऐसा किया है, ब्रिटेन से लिया है। उसके बाद फिर रशिया का बहुत साल से चल रहा है तो उस अच्छा उसका वाला ले लेते हैं। ओके, तो अब क्या कर रहे हैं कि अब कहीं से नहीं लेना है, अब खुद घर में बनाएँगे। तो ये इंडिजीनियसली बिल्ड आईएनएस विक्रांत है। You can see out here, ये है आईएनएस विक्रांत, ये आईएनएस विक्रांत है। ओके, ये भी सेम है, इसमें उसमें 29 मेगा आ सकता था, उसमें भी 26 ही था ना, लिखते हैं 24 उसमें मिग आ सकता था, इसमें 26 मिग आ सकता है, 10 हेलीकॉप्टर आ सकता है। ओके, और ज्यादातर सेम ही इसका भी पॉइंट है, इसका 28 नॉट है, उसका 30 नॉट था, 1600 क्रू उसमें भी वही है, ठीक है। सो पैंतालीस हजार टन का है, वो चौवालीस हजार टन का है। तो सेम स्पेसिफिक का, सेम उसका, सेम मेजरमेंट का ये आईएनएस विक्रांत और विक्रमादित्य दोनों है। अब यहाँ पर जो आर्टिकल अब क्या बोलना चाह रहा है वो ध्यान से सुनो। आर्टिकल बोल रहा है while China presses India along the land border with its salami slicing tactics. अब डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकता है कि what is recently salami slicing technique जो है वो न्यूज में है, ये किस चीज से रिलेटेड है, it is related to what. Okay, तो देखो चाइना की ये टैक्टिस है, पॉलिसी है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो कि, uh, तुम्हारा किसी से लड़ाई हो गया, ओके, और तुमने क्या किया, उसको एक झापड़ मार दिया, ओके, और उसके बाद मैं सॉरी सॉरी, अच्छा ठीक है ना, गलती तो हो गया, ठीक है, तो बोलेगा अच्छा कोई बात नहीं, थोड़ा सा ही मारा था, सर ही पर ना टपली मारा था, हाँ, लेकिन क-, जाके किसी को दम भर मार दो तो कभी नहीं भूलेगा, वो तो लड़ाई हो जाएगा, बड़ा लड़ाई हो जाएगा, वो 10 लोग को लेके आएगा, फिर तुम 10 लोग को लेके आओगे। तो ध्यान से समझो, अभी रशिया और यूक्रेन का जो लड़ाई है ना वो उसी तरह का है। रशिया ने पूरी तरह से यूक्रेन पर हमला कर दिया, यूक्रेन ने पूरी ताकत से रशिया के ऊपर डिफेंड कर रहा है। लेकिन चीन क्या करता है, इस तरह का वार करने से बहुत ही ज्यादा डरता है, बचता है, सोचता है कि जो भी मेरे पास है कहीं वो ना चला जाए। तो वो क्या करता है, ये टेक्निक यूज करता है, सलामी स्लाइसिंग टेक्निक, मतलब किसी को सर के ऊपर मार के भाग जाना।
और जब वो लड़ने वाले, नहीं नहीं नहीं, लड़ाई नहीं करना है, नहीं नहीं नहीं, हम लोगों को साथ में रहना है, फिर दो दिन बाद क्या करे, फिर मार के भाग जाए। तो ये सलामी स्लाइसिंग टेक्निक है। और ये टेक्निक कौन यूज करता है? You can see out here, this is the map of Jammu and Kashmir, Ladakh region का ये मैप है। और ये जैसे कि ये तुम्हारा पेंगोंग सो का लेक है, यहाँ पर यहाँ पर लड़ाई करेगा, ओके, उसके बाद फिर पीछे हट जाएगा, फिर आगे फिर यहाँ लड़ाई करेगा, फिर पीछे हट जाएगा। This is called salami slicing tactic. ऐसे ही वो क्या करता है, साउथ चाइना सी में भी लड़ाई करता है। वो देखता है कि वियतनाम का अगर ये वाला टापू पर कब्जा कर ले तो वो लड़ाई करेगा क्या? अच्छा नहीं करेगा, कोई बात नहीं, तो दूसरा वाला कर लेते हैं अगर कब्जा, तो तब जाके लड़ाई करेगा कि नहीं। तो इस तरह से वो टेस्ट करता है बाकी सारा कंट्री का पावर। कभी भी वियतनाम पर जाके हमला नहीं कर देगा, उसके छोटे छोटे इस सिंगल सिंगल स्टेप लेकर के वो आगे बढ़ता है। Okay, now it is steadily also stepping up to the presence in the IOR। और धीरे धीरे क्या कर रहा है, Indian Ocean रीजन में श्रीलंका को बोलेगा कि थोड़ा सा मेरे को एक पोर्ट दे दो, तो कभी अचानक से जाके न्यूक्लियर सबमरीन जाके खड़ा कर देगा, बोलेगा कि पेट्रोल खत्म हो गया था, डीजल खत्म हो गया था, थोड़ा सा कुछ टेक्निकल फॉल्ट आ गया था, उसकी वजह से यहां पर हम अपना न्यूक्लियर सबमरीन जो है वो क्या किए हैं, डॉक किए हैं। ये एक छोटा सा प्रोवोकेशन है। ये वो नहीं बोल रहा है कि भारत हम तुमसे क्या करने वाले हैं, आ रहे हैं लड़ने के लिए, लेकिन वहां पर तुम क्या कर रहे हो, बगल में थोड़ा नीचे पर क्या कर रहे हो, न्यूक्लियर सबमरीन यहां पर आके डॉक कर दे रहे हो। ओके, तो ये एक पहला स्टेप था, सर पे टपली मारने वाला हुआ। With the world largest navy, 355 warship है उसका, सबमरीन है उसके पास। China now deploy 7 to 8 vessel and spy ships in Indian Ocean region. Spy ship Indian Ocean region में डाल दिया है। अब ऐसे सिचुएशन में भारत को सिक्योरिटी अगर मेंटेन रखना है तो भारत को ड्रिल करते रहना होगा, ऑस्ट्रेलिया को बुलाते रहना होगा, यूएसए को बुलाते रहना होगा, जापान को बुलाते रहना होगा, और मिल करके Indian Ocean रीजन में क्या करते रहना होगा, ड्रिल एक्सरसाइज करते रहना होगा, ताकि उससे समझ में आ जाए कि चाइनी, चाइना इधर मत आओ। ओके, अपना प्रभुत्व स्थापित करके रखना होगा, क्योंकि और कोई कंट्री नहीं है इस रीजन में। Okay, very good. China will also begin to deploy CBGs in the IOR. देखो ये जो बड़े-बड़े है ना aircraft carrier, उसको भी वो क्या करेगा, Indian Ocean रीजन में डिप्लॉय करना स्टार्ट कर देगा। It already has two carrier, क्या नाम है, Liaoning and Shandong, and is fast completing the third Fujian. देखो भारत का चालीस हजार टन का था ना, या पैंतालीस हजार टन का था ना, देखो ना कितना टन का है, अस्सी हजार टन का फुजियान है। और उसका आगे का प्लान है कि दस ठो सीबीजी लाएंगे।
ओके, aircraft carrier इतना सारा, सोचो कि किस तरह से वो एक्सपेंशन करने की सोच रहा है। वो फुल प्रूफ अपना पैसा डाल रहा है अपनी सिक्योरिटी में कि आगे चल करके अगर अमेरिका से युद्ध हो तो कैसे लड़ा जाए। ध्यान से समझना, इंडिया कोशिश कर रहा है, देखो पाकिस्तान कोशिश कर रहा है कि भारत से लड़ने के लिए पावर आ जाए, इंडिया कोशिश कर रहा है कि चीन को हराने भर पावर आ जाए, चीन कोशिश कर रहा है कि यूएसए को हराने के लिए पावर आ जाए। ये बात समझ में आ रहा है। और multilateral partnership is the future. चीन रशिया के साथ चला के यूएसए को काउंटर करेगा, और हो सकता है कि अगर ऐसा करने लगे तो इंडिया, यूएसए, जापान, ऑस्ट्रेलिया जो तुम्हारा क्वाड ग्रुपिंग है प्लस नाटो के साथ भी जा सकता है। लेकिन रशिया अगर चीन के साथ मिल जाए तो भारत के खिलाफ तो ही ऐसा होगा, लेकिन रशिया कभी ऐसा करेगा नहीं, तो अभी का जो सिचुएशन है वो ऐसा ही चलते रहेगा। ये बात समझ में आ रहा है। For now India enjoys an advantage in the IOR due to the logistical issue faced by China. देखो मलक्का डालीमा आ गया ना, जो प्रॉब्लम है यहाँ से ना वो यही है कि यहाँ से यहाँ लड़ने कैसे आओगे तुम, का, कैसे आओगे तुम ही बताओ मुझे। कोई एक सिचुएशन, एक कोई एक रास्ता होगा तभी ना। जैसे कि यहाँ पर एक कारा नाम की कैनाल बनाने की बात की जा रही थी, आई थिंक कारा ही था, ये थाईलैंड है बच्चे, ध्यान दो यहाँ पर। ये देखो ये म्यांमार का रीजन है और ये जो पतला स्ट्रिप है ना ये थाईलैंड है, ये पतला सा है। तो यहाँ पर बोला गया कि एक काम करो ना, यहाँ पर क्या करो कि एक कैनाल बना दो, थाईलैंड से कैनाल बना दो, तो ये जो रीजन है और ये साउथ चाइना सी और यहाँ पर तुम्हारा बे ऑफ बंगाल, इन दोनों को कनेक्ट कर देंगे, एक कैनाल बना देंगे एक, ठीक है, तो बहुत अच्छा रहेगा। तो इधर से जो जा रहा है उससे बच जाएगा, यहाँ से ऐसे जैसे ही आएगा ऐसे निकल जाएगा। लेकिन थाईलैंड बोला कि नहीं ये सब काम नहीं करेंगे, कहा है कि अगर हम बना दिए तो तुम्हारा प्रभुत्व यहाँ पर बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा, और भारत भी इसके खिलाफ है, ठीक है। थाईलैंड के साथ भारत का रिलेशन कोई खराब नहीं है, बहुत अच्छा है। तो इन सारे पॉइंट को लेते हुए अभी ये वाला पॉइंट जो है वो ड्रॉप है, और इधर से अगर आ रहा है नीचे के तरफ से तो बहुत दूर पड़ जाएगा। तो क्योंकि उसका दूरी बहुत ज्यादा है, वो सक्सेसफुली क्या कर सकता है, Indian Ocean रीजन में उसका प्रभुत्व नहीं बन सकता। देखो ज्योग्राफी बहुत बड़ा रोल प्ले करता है इन सारे मुद्दों को लेकर के। कभी भी चीन का प्रभुत्व नेपाल के ऊपर और भूटान के ऊपर, बांग्लादेश के ऊपर ज्यादा नहीं हो सकता है, क्योंकि हिमालय जो है वो खड़ा हुआ है, इजी एक्सेस चीन को नहीं देता है और भारत को इन सब के ऊपर इजी एक्सेस देता है।
तो ये पूरा रीजन अभी आने वाले बहुत सालों तक किसके अधीन रहेगा? भारत के ही कंट्रोल में रहेगा। और you can see out here, अगर उसको तेल इधर से ले जाना इधर से ले जाता है, और अगर वो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर से ले जाता है तो बहुत दूर पड़ जाता है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द सिटी तो उसका ईस्टर्न पार्ट में है, यहाँ पर सारे सिटी हैं, चाहे संघाई हो गया चाहे बीजिंग हो गया, सब इधर है। और यहाँ पर क्या है, इतना बड़ा चीन है, देख रहे हो, ये सब मरुस्थली जगह है, लोग रहते यहीं पर है। तो यहाँ से ले जाने के लिए ले जा सकता है, लेकिन कॉस्ट जो होगा वो बहुत ही ज्यादा हाई होगा। ये बात समझ में आ रही है तुम लोगों को? पूरा तुम लोगों को वर्ल्ड ज्योग्राफी, पूरा तुम लोगों को एशिया का मैप, ये सब कंठस्थ रहना होगा। ओके, ओवरऑल नॉलेज लेने के बाद ही तुमसे ये एग्जाम निकलेगा, छुटपुट नॉलेज से नहीं होगा। तो होमवर्क क्या है, तुम्हें साउथ चाइना सी का मैप बनाना है। साउथ चाइना सी का मैप बनाओ, ये वाला मैप को बनाओ, कौन कौन सा रीजन है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर बनाओ, ये सब लिखो, ये सी पैक है, ये लिखो कि ये साउथ चाइना सी है, ओके, ये लिखो कि ये थाईलैंड यहाँ है, यहाँ मलेशिया है, यहाँ इंडोनेशिया है, ओके, इस तरह से एक ओवरऑल मैप बनाओ। अब ये जो बात कर रहे थे ना, ये देखो, ये है लियोनिंग 2012 में आया और शैंडोंग 2019 और ये फुजियान 2022 तक आने की बात की जा रही है, पचासी हजार टन का है। भारत के पास ये दो हैं, पैंतालीस हजार पैंतालीस हजार टन का, एक तुम्हारा विक्रमादित्य है जो रशिया से लिया है और एक विक्रांत है, ठीक है, ये दोनों का कंपैरिजन है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो वो पॉइंट खत्म हो गया। अब आते हैं लव जिहाद।